हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना प्याज लहसुन वाले paneer bhurji की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही फ्लेवरफुल। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। paneer bhurji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम Paneer लिया है। Paneer को छोटे छोटे टुकड़े कर लिया है हाथ से इस तरह से मसल कर। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। और अब हम इसके लिए मसाले तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो पका हुआ टमाटर, एक छोटे साइज़ का शिमला मिर्च, आधा इंच अदरक और दो हरी मिर्च ली है। इन सभी चीज़ों को गैस के ऊपर रखकर और इन्हें हम पका लेंगे। पकाने से इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसे इस तरीके से उलट पलट कर पका लें, आराम से ये पक जाते हैं। इस सब्ज़ी को बनने के बाद आप किसी को खिला कर देखें और वो बता ही नहीं सकता है कि आपने इसे बिना लहसुन प्याज के ही बनाया है। इतना टेस्टी बनते हैं ये। तो सभी चीज़ों को पका लिया है मैंने और ठंडा कर लिया है और अब इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो अदरक को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। शिमला मिर्च के बीच के ये भाग को काट कर हटा लेंगे क्योंकि ये बहुत ही हार्ड होते हैं, ये पीसेंगे नहीं। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं ताकि आराम से ये पिस जाए। टमाटर के ऊपरी स्किन को हम निकाल लेंगे। पकने के बाद इसके स्किन अलग होने लग जाते हैं। इसके ऊपर के ये बीच के भाग को काट कर हटा लेंगे। हरी मिर्च के डंठल को हटा देंगे और अब हम इसका बारीक पेस्ट बना लेते हैं। पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनाया है मैंने। और अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। गैस पर मैंने एक पैन लिया है, इसमें दो टेबल स्पून Butter डालेंगे, साथ ही दो टेबल स्पून Oil डालेंगे। आप चाहे तो इसे सिर्फ Butter में भी बना सकते हैं। अच्छी तरह से इसे हीट कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। मैंने यहाँ पर वन टीस्पून जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च, चार लौंग, दो छोटी इलायची, एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च और आधे टुकड़ा दालचीनी का लिया है। Oil अच्छे से हीट हो गए हैं। अब मसालों को इसमें डाल देते हैं। मसालों को हम चटकने देंगे। मसाले जब चटक जाएं तो इसमें शिमला मिर्च और टमाटर के पेस्ट को डाल देंगे। इसे तीन मिनट लगभग भून लेंगे। तो इसे भूनते हुए लगभग तीन मिनट हो गए हैं। अब इसके लिए कुछ और मसाले तैयार कर लेते हैं। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसे भी हम डाल देते हैं। फ्लेम को लो टू मीडियम कर लेंगे। मसालों को थोड़ी देर अच्छे से भूनेंगे। थोड़ा सा बॉल को धोकर इसमें पानी डाल देते हैं। मसालों को दो से तीन मिनट भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। मसालों को भूनते हुए लगभग तीन मिनट हो गए हैं। इसे थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं और फ्लेम को लो कर देंगे। इससे एक्स्ट्रा पानी सूख जाएँगे और Oil सेपरेट हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं मसाले से Oil सेपरेट होने लग गए हैं। एक मिनट और इसे हम भून लेते हैं। और paneer bhurji को और भी अधिक क्रीमी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो टेबल स्पून Fresh Malai. Fresh Malai की जगह Fresh Cream भी ले सकते हैं। अब लो फ्लेम पर इसे थोड़ी देर और भूनेंगे। मलाई डालते ही इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी हो जाता है और आप देख सकते हैं किस तरह से Oil सेपरेट होने लग गया है। मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से भून गए हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो लगभग एक मिनट और मैंने इसे भून लिया है। थोड़ा सा और ढक देते हैं। मसाले अच्छे से भून कर तैयार हो गए हैं और अब हम इसमें Paneer को डाल देंगे। Paneer डालने के बाद थोड़ी देर और इसे हम मिक्स करेंगे। Paneer में अच्छे से मसाले मिक्स हो गए हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो लगभग एक गिलास मैंने पानी लिया है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं।
इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल।
और अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, वन टीस्पून Garam Masala Powder, one teaspoon Kasuri Methi डालेंगे। Kashoori Methi को हथेलियों पर इस तरह से क्रश करके डालेंगे ताकि इससे अच्छा फ्लेवर आए। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे दो मिनट हम पकाएँगे ढककर। इसे पकाते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं और एक बार इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर और ढककर पका लेंगे, लगभग एक मिनट और। एक मिनट और पका लिया है। आप देख सकते हैं paneer bhurji का कितना अच्छा क्रीमी टेक्सचर आया है। अभी इसमें हम वन टीस्पून और घी डाल देंगे। घी की जगह आप Butter भी डाल सकते हैं, इससे ये और भी क्रीमी बनेगा। अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। अभी इसका टेक्सचर एकदम परफेक्ट है। इसे और ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे। इसके ऊपर हम हरा धनिया से गार्निश कर लेते हैं। जैसे ही ये ठंडा होगा paneer bhurji और भी ज़्यादा ड्राई हो जाएगा।
इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे हम ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही ये ठंडा होगा थोड़ा सा और ड्राई हो जाएगा और आप देख सकते हैं कितना क्रीमी टेक्सचर आया है paneer bhurji का और उतना ही टेस्टी बना है ये। तो आप भी इसे ट्राई करें। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें इसे फैमिली तथा फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching.